तो भाई लोग कैसे हो, सब बढ़िया? तो भाई आज का जो वीडियो है ये होने वाला है पूरा का पूरा हेडशॉट के ऊपर। और भाई सब बंदे को ये पता होगा कि भाई जो क्रॉस हेयर है वो ऊपर रखना है, हेड पे रखना है, तब जाके हेडशॉट लगेगा। बट भाई फिर भी हम लोग भाई एक हेडशॉट मार सकते हैं, डबल हेडशॉट नहीं मार सकते। और भाई बहुत टाइम भाई क्रॉस हेयर भाई हेड के पोजीशन पे भी रखते हैं, फिर भी भाई हेडशॉट कनेक्ट नहीं होता है। अब देखो इस वाले वीडियो में एक छोटा सा ट्रिक्स बताने वाला हूँ जिसे भाई यूज करोगे तो आपका जो हेडशॉट है ना वो भाई बहुत ज्यादा तगड़ा हो जाएगा, दो से तीन हेडशॉट भी मार सकोगे। तो चलो यार फटाफट वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अपना देखना है क्रॉस हेयर। अब देखो जो क्रॉस हेयर है, कोई भी बंदे का क्रॉस हेयर छोटा मोबाइल रहे बड़ा मोबाइल रहे, यो वो भाई स्क्रीन के एकदम से भाई मिडिल में होता है, एकदम बीचों बीच। बट भाई वहीं जो हमारा करेक्टर होता है वो थोड़ा सा लेफ्ट के साइड होता है। अब ये चीजें आप यहाँ नोटिस करना, मेरा क्रॉस हेयर जो है वो मिडिल में है एंड भाई उससे थोड़ा सा हटके हमारा करेक्टर है जिसके पास गन भी है, जहां से आप गन चलाते हो। अब ये दोनों के बीच में जो डिस्टेंस बनता है यही भाई हेडशॉट में प्रॉब्लम करता है। आप देखना क्या होता है, जब भी भाई हम गन चलाते हैं तो लेफ्ट साइड से राइट साइड की तरफ हमारा एमओ ट्रेवल करता है, क्योंकि भाई क्रॉस हेयर रहता है राइट साइड में और भाई मेरा करेक्टर रहता है लेफ्ट साइड में। अब भाई इन चीजों को यहाँ नोटिस कर सकते हो। यहाँ भाई मेरा देखो क्रॉस हेयर जो है वो पूरा बाहर है, बट भाई फिर भी बुलेट जो है वो भाई वाल पे लग रहा है, क्योंकि ये जो मैं गन चला रहा हूँ ये भाई लेफ्ट साइड से होके चला रहा हूँ राइट साइड की तरफ। तो हमारा क्या होता है, एमओ जो है वो लेफ्ट साइड से राइट साइड जाने में जो ट्रेवल करता है लेफ्ट से राइट, वो भाई वाल पे ही लग जाता है, पर मेरा क्रॉस हेयर बाहर की तरफ है। अब यही गन जब मैं राइट साइड से चलाऊंगा तो भाई मेरा क्रॉस हेयर थोड़ा सा भी बाहर रहेगा तो भाई गन जो है वो बाहर की तरफ जाएगा। अब भाई यही प्रॉब्लम होता है हमारे साथ करेक्टर के साथ, क्योंकि भाई जब भी मैं भाई लेफ्ट साइड में गन चलाऊंगा तो ये भाई डिस्टेंस भाई नजदीक भी रहेगा बंदे के, फिर भी भाई एमओ कनेक्ट नहीं होता है। जब भाई और राइट साइड में भाई मेरे से दूर भी रहता है क्रॉस हेयर, आप दूर भी रखोगे बंदे से तो भी भाई आपका जो गन है वो भाई ज्यादा अच्छे से कनेक्ट होगा। तो आपको ये चीजें हमेशा ध्यान में रखना है कि जब भी भाई आप भाई बंदे के ऊपर मार रहे हो तो हमेशा अपना जो क्रॉस हेयर है वो बंदे के राइट साइड रखो, क्योंकि हमारा जो गन ट्रेवल कर रहा है, एमओ ट्रेवल कर रहा है, वो लेफ्ट से राइट की तरफ चल रहा है। अब इन वाले भाई फाइट में भी यूज करना, मेरा हमेशा क्रॉस हेयर वो राइट साइड ही रहता है और फिर भी जाके बंदे को हेड पे कनेक्ट होता है। तो भाई एक ही चीज है आपको ध्यान रखना है कि आपका क्रॉस हेयर जो है वो बंदे के राइट साइड में रखना चाहिए, और जब भी भाई ऐसा करोगे तो भाई आपका जो हेडशॉट लगने का परसेंटेज है ना वो नॉर्मल से बहुत ज्यादा इंक्रीज हो जाएगा। और आप भाई जो भी सीखे, एक भाई क्रॉस हेयर ऊपर रखो, हेड के सामने रखो, फिर भी आपका कनेक्ट नहीं हो पा रहा है हेडशॉट, तो भाई यही आपका दिक्कत होने वाला है। ये चीजें आपको भाई प्रैक्टिस करना होगा। आप भाई tdm में ये चीजें प्रैक्टिस करके खेलो कि भाई हमारा क्रॉस हेयर राइट साइड में हमेशा रहे, और भाई इजीली भाई ये प्रैक्टिस चार पांच tdm के साथ हो जाएगा और भाई हेडशॉट परसेंटेज जो है ना आपका जरूर से इंक्रीज हो जाएगा। बस ये भाई चीजें आप ध्यान में रख के खेलना कि भाई मैं जो क्रॉस हेयर है मेरा वो बंदे के राइट साइड में रहे। तो बस आज के वीडियो में यहीं तक, एंड यहाँ तक वीडियो देख रहे हो तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को ऑल पे कर देना। मिलते हैं कोई नेक्स्ट मजेदार वीडियो में।